हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। स्वागत आपका आपके अपने चलो HOME TUITION पे। दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं SSC constable GD 2025 का नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। दोस्तों उनतालीस हजार से ज्यादा पदों का नोटिफिकेशन जारी हुआ है, लेकिन दोस्तों SSC ने यहाँ पे दो चीजें ऐसे की हैं जिनसे थोड़ा सा मुझे निराशा हुई, और आप लोग जो इसके लिए इंतजार कर रहे थे इस वैकेंसी का, आप लोगों में से भी काफी बच्चों को यहाँ पे नुकसान हुआ होगा, उनको भी काफी निराशा ही हाथ लगी होगी। तो क्या है वो बदलाव, जानने के लिए वीडियो को ध्यान से पूरा देखिए। दोस्तों चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, और किसी प्रकार की लेटेस्ट न्यूज अपडेट को पाने के लिए आप हमारे Telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए। आप टेलीग्राम पे जाइए, वहां पे सर्च कीजिए HOME TUITION ऑफिशियल, आपको साढ़े ग्यारह हजार के आसपास मेंबर दिख जाएंगे, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। और वीडियो अगर आपको अच्छे लगे तो लाइक करके अप्रिशिएट जरूर करिएगा। तो आइए दोस्तों बात करते हैं। उससे पहले दोस्तों हमारा मंजिल बैच चला हुआ है मात्र चार सौ निन्यानवे रुपए में। लाइव क्लास आपको मिलेंगी, पीडीएफ नोट्स मिलेगा, पच्चीस मॉक टेस्ट आपको मिलेंगे, बढ़िया फैकल्टी के साथ हम आपको ज्वाइन कर रहे हैं दोस्तों, ठीक है। तो आप हमारे एप्लीकेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, डाउनलोड करिए, रजिस्टर करके लॉगिन करना है और आप मंजिल बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों बड़ा बदलाव क्या है और बच्चों के लिए इसमें क्या बुरी खबरी है, ये हम यहाँ पे बताने वाले हैं। तो सीधा चलते हैं दोस्तों सबसे पहले नोटिफिकेशन पे, ठीक है। ये आपका नोटिस है, आपने देख लिया है, लेकिन आपने जिन बच्चों का नुकसान हुआ है उन्होंने गौर जरूर किया होगा। पहली चीज दोस्तों यहां पे हम वैकेंसी अगर डिटेल्स यहां पे देखें तो थोड़ा सा मुझे यहां पे निराशा हुई, क्योंकि काफी बच्चों का सपना होता है, हर बच्चे की चॉइस अलग होती है, हर बच्चे की मानसिकता अलग होती है। लेकिन दोस्तों यहां पे अगर हम वैकेंसियों की डिटेल देखें तो विशेषकर यहां पे एसएसबी सशस्त्र सीमा बल मेल के लिए यहां पे कुल मिला के दोस्तों आठ सौ उन्नीस वैकेंसियां हैं। अगर फीमेल की बात करें तो लगभग लगभग तैंतीस परसेंट का यहां पे होना चाहिए, तीस परसेंट तो कम से कम होना ही चाहिए, यानी लगभग दो सौ के आसपास वैकेंसियां होनी चाहिए थी फीमेल के लिए। और ये जो वैकेंसी है दोस्तों ऑल ओवर इंडिया है, ये किसी स्टेट की नहीं है कि भैया हरियाणा और यूपी की है। आप देख लीजिए एसएसबी में कोई भी वैकेंसी नहीं है दोस्तों, ठीक है। अगर आप यहां पे थोड़ा सा और ऊपर जाएंगे तो एक और चीज आप देखोगे कि लड़कों की जहां सीआरपीएफ में जो वैकेंसियां हैं ग्यारह हजार दो सौ निन्यानवे हैं, टोटल मेल की जो लड़की जो लड़कों की वैकेंसियां हैं ग्यारह हजार से ज्यादा हैं, लेकिन लड़कियों की दोस्तों मात्र दो सौ बयालीस ही वैकेंसियां हैं। है भाई, ऑल ओवर इंडिया आप देखिए जनरल कैटेगरी में एक सौ सोलह ही वैकेंसियां हैं। और दोस्तों अगर कोई बच्चा ये सोच रहा है कि आगे चल के वैकेंसियां बढ़ जाएंगी, आगे चल के इंक्रीज हो जाएंगी, तो मुझे लगता है कि उनतालीस हजार तो ऑलरेडी है ये, अगर ये पचास हजार भी जाएंगी तब भी उतनी ज्यादा नहीं बढ़ेगी कि ओवरऑल बढ़ेगी वैकेंसी, ठीक है। यहां पे देखिए ओबीसी मतलब ऑल इंडिया लेवल पे तिरपन वैकेंसी है भैया सीआरपीएफ की।
ठीक है, और सीआरपीएफ वो पोस्ट है जो प्रीफरेंस में सबसे नीचे बच्चे रखते हैं, इसकी वैकेंसियां ज्यादा होनी चाहिए। लेकिन यहां पे लड़कों में तो संतुष्ट कर दिया, 11,000 वैकेंसियां हैं, लेकिन लड़कियों के मामले में यहां पे मात्र 242 ही वैकेंसियां हैं दोस्तों। जबकि बीएसएफ ने थोड़ा ठीक यहां पे डाटा रखा है, 13,000 लड़कों की है और लड़कियों की यहां पे 2348 वैकेंसी है, थोड़ा सा सेटिस्फाई हम हो सकते हैं। लेकिन इसके नीचे अगर आप देखोगे सीआईएसएफ लड़कों की 6000 वैकेंसियां हैं और भैया 33% निकालोगे तो लगभग 1800 के आसपास वैकेंसियां होनी चाहिए थी, लेकिन लड़कियों की यहाँ पे सीआईएसएफ में 715 ही है। ठीक है, चलो यहां भी हम मैनेज कर लेंगे, लेकिन सीआरपीएफ में 242 और एसएसबी में तो बिल्कुल नील बटे सन्नाटा ही कर दिया लड़कियों के लिए। ठीक है दोस्तों, आईटीबीपी में भी ठीक है क्योंकि वैकेंसियों के मुकाबले देखा जाए तो 453 वैकेंसियां ठीक है। आसाम राइफल में लड़कियों की यहां पे वैकेंसियां देखिए केवल 100 ही वैकेंसियां हैं, और एसएसएफ में लड़कियों के लिए कोई वैकेंसी नहीं है दोस्तों। ठीक है, तो पहली चीज तो ये है कि ये निराश करने वाली है कि क्या लड़कियों के लिए सीआरपीएफ में, एसएसबी में कोई वैकेंसी खाली नहीं है? अगर है तो इसमें शामिल क्यों नहीं हुई? ठीक है दोस्तों, ये सोचने वाली बात है। हो सकता है कि आगे ड्यू कोर्स में एसएसबी और सीआरपीएफ की लड़कियों की वैकेंसियां बढ़े, एसएससी को नया डाटा मिलेगा तो हो सकता है कि कोरिंजम देख के आपको जैसे पिछली वैकेंसी 26,146 थी बढ़ा के 46,000 हो गई थी, तो वैसे 39,481 बढ़ के 50,000 के आसपास जा सकती है, ऐसी हम उम्मीद करते हैं। अगर ये ऐसे ही रही तो दोस्तों ये फिर निराश करने वाला है यहाँ पे, क्योंकि ऑल इंडिया लेवल पे एसएसबी की एक ही वैकेंसी नहीं है भैया। ठीक है, ना एसएसबी की है ना एसएसएफ की है। बहुत सारी लड़कियों की ड्रीम जॉब होती है एसएसएफ। पहला बदलाव तो दोस्तों ये है जो काफी निराश करने वाला है, और उससे भी बड़ा बदलाव ये है दोस्तों, यहां पे आप देखिए age limit. अब देखा जाए तो ये वैकेंसी दोस्तों 2025 की है, लेकिन रिक्रूटमेंट तो 2024 में आ रहा है। ठीक है, है ना, रिक्रूटमेंट तो भैया अगस्त 2000 सितंबर 2024 में आ रहा है ना, वैकेंसी चाहे 2025 की हो कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन यहां पे बच्चों का नुकसान इस वजह से होगा क्योंकि जनरल कैटेगरी जो उम्र है यहां पे जो काउंटिंग डेट है वो है 1 जनवरी 2025। ठीक है, अभी मान लीजिए जो बच्चा, आप में से कमेंट करके बताइएगा कि कौन बच्चा था, अगर यही उम्र मान लीजिए 1 अगस्त को काउंट होती, 1/8/2024 को अगर ये काउंट होती तो वो फॉर्म अप्लाई कर देता, लेकिन अब वो अप्लाई नहीं कर पाएगा। जरा कमेंट करके बताइए, पता लग जाएगा कितने बच्चों का नुकसान यहां पे हुआ है। ठीक है दोस्तों, एक छोटी सी डेट यहां पे लिखी 1 जनवरी 2025, और इस छोटे से बदलाव की वजह से आपको पता है दिल्ली पुलिस कांस्टेबल 2022-23 की जो 7547 पदों पे वैकेंसी आई, इसमें भी ऐसा ही हुआ। क्या हुआ जी? वो वैकेंसी मार्च में आने वाली थी दोस्तों, ठीक है। दिल्ली पुलिस की जो पिछली वैकेंसी थी 2023 वाली, वो मार्च में आने वाली थी, लेकिन वो वैकेंसी आई सितंबर में दोस्तों, यानी लगभग छह महीने के गैप पे आई, और उन छह महीने की गैप की वजह से लाखों बच्चे वो फॉर्म अप्लाई नहीं कर पाए दोस्तों। जबकि दिल्ली पुलिस बहुत सारे बच्चों का ड्रीम जॉब होता है। ऐसे ही वो बच्चे जो मान लीजिए जीडी 2023 में जिनका एग्जाम क्लियर नहीं हुआ होगा, कोई पॉइंट में रहा है, कोई एक नंबर से रहा है, कोई दो नंबर से रहा है, कोई पांच नंबर से रहा है, वो ये उम्मीद लगा के बैठे थे कि चलो इस बार नहीं हुआ, एक वैकेंसी और आ रही है, मैं इसमें ट्राई कर लूंगा। लेकिन दोस्तों यहां पे SSC ने बड़ा बदलाव कर दिया है। ये देखने में छोटा है लेकिन बहुत बड़ा बदलाव है दोस्तों। जो आपकी उम्र है 18 से 23 जो है, ये आपकी 1 जनवरी 2025 से काउंट होगी। ऐसे ही ओबीसी वाले बच्चे भी होंगे, ठीक है, ऐसे एससी एसटी वाले बच्चे भी होंगे भैया यहां पे, जिनको काफी नुकसान इस छोटे से बदलाव की वजह से हुआ दोस्तों, ठीक है। अगर ये डेट मान लीजिए काउंटिंग डेट 1 अगस्त 2024, क्योंकि जीडी में जनरली यही रहती है, जब वैकेंसी जून के बाद आती है ना तो 1 अगस्त होती है, तो यहां पे हमने 1 अगस्त ही माना था, लेकिन यहां पे 1 जनवरी 2025 को आपकी उम्र मांगी गई है। तो ये थोड़ा सा यहां पे चेंज SSC ने किया, जिसकी वजह से लाखों बच्चे अब इस भर्ती से क्या हो गए, बाहर हो गए दोस्तों। ये कहना आसान है कि भैया सभी को सरकारी नौकरी नहीं मिलती, लेकिन ये कहना मुश्किल है कि क्या ये छोटा सा बदलाव नहीं हो सकता था कि जो परंपरा चली आ रही है SSC की, भैया 1 अगस्त से हम काउंट करेंगे, या फॉर्म की लास्ट, क्योंकि अभी कुछ दिनों से फिक्स ही नहीं है SSC का, किसी में एज काउंटिंग जनवरी से मांग रही है, किसी में फॉर्म की लास्ट डेट को मांग रही है, तो वो एक फिक्स जो शेड्यूल हुआ करता था वो भी यहां पे नहीं है दोस्तों, ठीक है। तो ये छोटा सा यहां पे मेरे को लग रहा है कि बदलाव जो SSC ने किया है, इससे काफी बच्चों को नुकसान हो जाएगा दोस्तों। और यही सबसे बड़ा बवाल है दोस्तों कि यहां से लाखों बच्चे इस भर्ती से क्या हो जाएंगे, बाहर हो जाएंगे। तो आपको क्या लगता है, क्या ये सही है कि गलत है? आप में से कौन-कौन बच्चा इस छोटे से बदलाव की वजह से ओवरेज हो गया है, कमेंट करके जरूर बताइएगा। बाकी दोस्तों सारी चीजें सेम है, आपका डिटेल नोटिफिकेशन के ऊपर हमने वीडियो बनाई हुई है। आपका जो एग्जाम है जनवरी फरवरी 2025 में शेड्यूल है, तो अपना टाइम टेबल बनाइए, बढ़िया शेड्यूल के साथ तैयारी कीजिए और जुड़िए हमारे साथ मंजिल बैच में मात्र चार सौ निन्यानवे रुपए में एक साल की वैलिडिटी के साथ कंप्लीट कोर्स आपको मिलेगा। बैच में कुछ क्लासेस डल चुकी हैं, प्रॉपर बैच ही आपका मंडे से शुरू हो जाएगा। तो आइए हमारे साथ विश्वास के साथ ज्वाइन करते हैं और उस कदम से कदम मिला के आपको आपकी मंजिल तक पहुंचाने का प्रयास हम करते हैं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद, जय हिंद।